हेलो डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। प्रिपरेशन आप बढ़िया तरीके से कर ही रहे हैं क्योंकि आप बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हैं, आपको बहुत सारा प्यार मिल रहा है, तो first of all thanks a lot for that. बहुत सारे सजेशंस भी आ रहे हैं रिगार्डिंग this कि आपको जो एक्सप्लेनेशन का तरीका है वो बहुत पसंद आ रहा है। सो, बहुत सारे नए नए सजेशंस भी मिल रहे हैं और बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग सजेस्ट करते हैं चीज़ें और हमें इम्प्रूव करने में उससे मदद मिलती है। तो यहाँ पे मेघा चंद्रा जी ने एक सजेशन दिया है कि सर आप अगर सी टेट के बारे में भी कुछ बताएं या सी टेट की भी प्रिपरेशन कराएं तो बहुत बढ़िया रहेगा। वो एज अ सजेशन है, मैं कोशिश करूँगा कि आने वाले टाइम में उससे रिलेटेड वीडियोज़ भी मैं लेके आऊँ। सो, आज का जो वीडियो हमारा टॉपिक है, अगेन सेमेस्टर फोर हम पढ़ रहे हैं, सब्जेक्ट है हमारा B four zero four inclusion in school education, type of special children हम पढ़ रहे हैं यूनिट टू, और टॉपिक जो आज का हमारा है वो है classroom management in inclusive education. So without wasting time video start करते हैं। बट अगर चैनल पे आप नए हैं और पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए क्योंकि हम बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं वो लेके आते रहते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। सो, पहला पॉइंट जो हमारा classroom management में आता है वो आता है स्टेब्लिश रिलेशनशिप्स या फिर स्टेब्लिशिंग रिलेशनशिप, आप कुछ भी इसको ले सकते हैं। तो एक सिंपल सा फंडा है कि जब आप क्लासरूम में जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, जो बच्चे होते हैं उनके साथ आपको एक रिलेशनशिप बिल्डिंग करनी होगी, एक हेल्दी रिलेशनशिप आपको वहाँ मेंटेन करनी होगी ताकि बच्चा आपकी चीज़ों को समझे, यानी आप जो पढ़ा रहे हैं वो उसे समझ में आए और वो अपनी प्रॉब्लम्स जो आपके साथ शेयर कर पाए। तो यहाँ पे भी कुछ वैसा ही पॉइंट है, as a teacher your relationship with student starts the moment you meet them. तो ये पॉइंट ये कहता है कि जब आप किसी बच्चे से मिलते हैं उस पॉइंट से ही आपकी जो रिलेशनशिप होती है वहाँ से स्टार्ट हो जाती है। No matter how difficult a student may be, you need to embrace the challenge of getting to know him और हर। होता क्या है कि हो सकता है अब हर कोई, यानी कि इंडिविजुअली क्या है, हम में से हर कोई डिफरेंट है। कुछ लोग जो है बहुत जल्दी फ्रेंड्स बनाते हैं, कुछ लोग जो है उनको टाइम लगता है। तो यहाँ पे भी सेम पॉइंट है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो भी क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं, डिफरेंटली बिहेव करते हैं। तो अगर कोई बच्चा है जो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसे एज अ चैलेंज लेना पड़ेगा, आपको उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा ताकि आप उसको जान पाए, साथ ही साथ वो भी आपको जान पाए। Every child deserves love. Life could have been hard for a child who struggles socially and you may be one of the few people that child believes cares about him or her. अब होता क्या है कि स्पेशल जो आप कह सकते हैं कि चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स हैं, तो आपको पता ही है कि ऐसे बच्चों के साथ क्या होता है, जो डिसेबिलिटीज़ होती है उनकी वजह से कई बार उनको निगलेक्ट भी किया जाता है, लोग उनके साथ नॉर्मली बिहेव नहीं करते। तो बहुत बार ऐसा होता है कि जो लाइफ होती है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, नहीं उस बच्चे को ऐसा फील हो रहा होता है कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, लोग उसे पसंद नहीं करते। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर आप उसके साथ प्रॉपरली बिहेव कर रहे हो, आप उसे लव सिंपैथी शो कर रहे हो, तो वो ये चीज़ माइंड में लेके चलेगा कि कुछ लोगों में से, यानी उन चुनिंदा लोगों में से आप भी हो जो उसको समझता है, उसकी केयर करता है। This could make a difference in his और हर लाइफ। और इससे क्या होगा, हो सकता है कि आपका ये लव एंड केयर जो है उसकी लाइफ में कोई चेंज ले आए, वो ज़्यादा बेटर परफॉर्म करने लगे। तो ये पहला पॉइंट था। सेकेंड पॉइंट है आपका create a positive learning climate. One of the most important thing you can do to be proactively manage your class is to establish an environment that promotes learning. तो होता क्या है कि अगर आपको अपनी क्लासरूम को मैनेज करना है प्रॉपरली, तो सबसे पहली चीज़ वहाँ पे पॉजिटिव लर्निंग क्लाइमेट होना चाहिए। और आप सभी को पता होगा कि बीइंग पॉजिटिव कितना इंपॉर्टेंट होता है, चाहे मतलब ये सिर्फ क्लासरूम की बात नहीं है, इवन हमारी लाइफ में भी हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, तो अगर हम पॉजिटिव एटीट्यूड लेके चलेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए ये चीज़ हेल्पफुल होती है। हम ईजिली उन प्रॉब्लम्स को जो है वो फेस कर सकते हैं और उन चैलेंजेस को हम क्रॉस कर लेते हैं, बेटर सक्सेस हम अचीव करते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी है, teacher needs to be aware of the students intellectual, emotional, physical, social needs and establish rules and procedures to meet them. तो एक टीचर के लिए ये जो है जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो वो बच्चों को, यानी जिन बच्चों को आप पढ़ा रहे हो, उनका इमोशनल लेवल क्या है, उनका इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है, उनकी फिजिकल नीड्स क्या है, उनकी सोशल नीड्स क्या है, ये सारी चीज़ों के अकॉर्डिंगली आप क्या कर सकते हैं, एक रूल्स एंड रेगुलेशन या एक प्रोसीजर बना सकते हैं अपने क्लासरूम का, जिसके थ्रू आप इन नीड्स को फुलफिल कर पाएँ। Arrange student sitting strategically, grouping students by skill level और arranging them in manner that's conducive to group work और शेपिंग और शेयरिंग इन पेयर। तो होता क्या है कि आपको अपनी क्लासरूम का सेटिंग अरेंजमेंट करना चाहिए प्रॉपरली। उसके साथ साथ आप वहाँ पे क्या कर सकते हैं, ग्रुप्स में, यानी कि स्किल के लेवल पे भी आप ग्रुपिंग कर सकते हैं, या फिर आप मतलब जिस तरीके से भी चाहें आप वहाँ पर अरेंज कर सकते हैं। नहीं, सीटिंग अरेंजमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं वहाँ पर एक कॉन्सेप्ट होता है, वो क्या करते हैं, ग्रुप बना देते हैं स्टूडेंट्स के। जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट है, बहुत इंटेलिजेंट है, कुछ हैं जो वीक हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन सबका ग्रुप बना दिया। अब जब वो ग्रुप बेटर परफॉर्म करने लगेगा, यानी कि कहीं पे भी प्रॉब्लम होती है, तो वो जो इंटेलिजेंट बंदा है, आप कह सकते हैं कि जो एक्टिव है, उसके साथ वो क्या करते हैं, चीज़ें शेयर करते हैं, वो उनको हेल्प करता है, उनको गाइड करता है। और एज सुन एज जब उस ग्रुप में सारे लोग क्या हो जाते हैं, नॉर्मली आप कह सकते हो कि नॉर्मल लेवल अचीव कर लेते हैं या रिजल्ट देने लग जाते हैं, तो वहाँ पे फिर क्या होता है, ग्रुप स्प्लिट होता है और अगेन फिर रेस्ट ऑफ द ग्रुप्स के साथ मिक्स करके एक नया ग्रुप बना दिया जाता है। तो इससे होता क्या है कि ओवरऑल डेवलपमेंट उनका हो जाता है, क्योंकि उनको टाइम स्पेंड करने का मौका मिलता है विद डिफरेंट स्टूडेंट्स और उनसे कुछ सीखने को मिलता है। तो ये भी इनकरेज करता है, इस टाइप से भी क्लासरूम में जो है वो किया जा सकता है। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है encourage helpful hand. Letting student take part in classroom helps them feel invested. तो होता क्या है कि आप अगर बच्चों को इन्वॉल्व कर रहे हैं क्लासरूम में तो दे फील कि they are important and it can be a help to you as well. तो अब आप उनको इन्वॉल्व करेंगे तो उनके लिए भी हेल्प है और आपके लिए भी है। Some experienced teacher use task card on which students names rotate weekly. तो कुछ जो टीचर्स हैं वो क्या करते हैं कि एक टास्क कार्ड यूज़ करते हैं जहाँ पर जो नेम्स हैं वो वीकली रोटेट होते रहते हैं बच्चों के, यानी हर हर वीक किसी अलग बच्चे का नाम उस पर होगा।
Strategies such as this provides fair way to distribute classroom job. तो इससे होता क्या है, इस टाइप की जो स्ट्रेटजीज होती हैं उनसे क्लासरूम का जो जॉब है, यानी क्लासरूम में जो चीज़ें मैनेज करनी है उनको डिस्ट्रीब्यूट करने में हेल्प मिलती है और ये एक फेयर डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है। It can also be helpful to post a sign that tells how to do a job. और इसमें एक चीज़ और होती है, ये जो आपका टास्क कार्ड है इसमें आप क्या कर सकते हैं, साइंस पुट कर सकते हैं, प्रोसीजर बता सकते हैं कि काम किस टाइप से करना है। For example, if you assign students to straighten the and clean book shelf, you might place a list of steps to follow on the book shelf. वहाँ पे अगर मिसमैनेजमेंट है, आपने आड़ी तिरछी बुक जब चाहे जैसे चाहे रख दी, तो आप चाहते हैं कि वो सिंपली सीधे तरीके से हो जाए या उसको क्लीन करना है, तो आप उसको स्ट्रेट करवाना चाह रहे हो, क्लीन करवाना चाह रहे हो, तो उसके लिए आप लिस्ट भी उस जो आपका जॉब कार्ड है या मेरी टास्क कार्ड है उसमें आप मेंशन कर सकते हो। तो again it will be helpful. तो ये पॉइंट भी आप वहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप मेंशन कर सकते हैं कि उससे उसको लाइफ स्किल्स भी सीखने को मिलेगी। क्लासरूम में जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो क्लीनिंग करे, चाहे एक्स वाई जेड कुछ भी करे, it will be helpful for him और हर। देन बात आती है टीच नीडेड स्किल्स। तो होता क्या है, आपको सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स को पढ़ाना नहीं है बल्कि उनको स्किल्स भी सिखानी है। सेम पॉइंट यहाँ पर है, you should teach students the skill needed for the success in life. आपको उनको ऐसी स्किल्स भी सिखानी है जिससे कि लाइफ में उनको आगे सक्सेस मिले या लाइफ में उनके लिए हेल्पफुल हो। Often teachers think about teaching only content without realizing how important it is to teach other skills. तो मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, टीचर्स ये सोच के जाते हैं कि भाई जो बुक में है, जो करिकुलम है वो हमें पढ़ाना है, उसके अलावा हमें और कुछ नहीं पढ़ाना। लेकिन ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि सोशल स्किल हो गई, ठीक है, कि वो सोसाइटी में कैसे बिहेव करेगा, कैसे अपने फ्रेंड्स के साथ बिहेव करेगा, कैसे उनके साथ नॉर्मल वे में रहेगा, ये सारी चीज़ें। यानी कि एक टाइप से होता है ना, बहुत सारे बच्चे हेजिटेटेड फील करते हैं, हेजिटेंट होते हैं, या हम में से भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि बाहर जाके नहीं बोल पाते, या फिर किसी और यानी कि अननोन पर्सन से नहीं बोल पाते, किसी अनजान इंसान से नहीं बात कर पाते हैं। तो वो it is because of lack of social skills, ठीक है। तो ये चीज़ें सिखाना इंपॉर्टेंट है। देन थिंकिंग स्किल्स कि कैसे बंदा सोचेगा, क्या होगा, critical thinking and all. Then study skills, कैसे वो पढ़ेगा। टेस्ट टेकिंग स्किल्स कि अगर टेस्ट है, कोई चैलेंज है उसके सामने, उसे कैसे फेस करेगा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो टेस्ट का नाम सुन के ही क्या करते हैं, कांपने लग जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जिनको सब कुछ आता है लेकिन वो टेस्ट में परफॉर्म नहीं करते। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट रोल आता है वो टेस्ट टेकिंग स्किल्स का होता है कि अगर किसी के अंदर टेस्ट टेकिंग स्किल्स है, उसको आप चीज़ें बताओगे तो वो बंदा नॉर्मली बिहेव करेगा ना, ऑब्वियसली वो पर्सन ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेगा। Then problem solving skills. Problem solving skills जो है वो भी सेम इस तरीके से ही है कि आप कैसे प्रॉब्लम्स को फेस करोगे, ठीक है, ये भी आप सिखाते हो। मेमोरी स्किल्स, कैसे चीज़ों को याद रखना है, एंड सेल्फ रेगुलेशन स्किल्स कि कैसे सेल्फ मैनेजमेंट करना है, खुद को कैसे रेगुलेट करना है। तो ये सारी जो स्किल्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी पर्सन की लाइफ में, इसीलिए ये भी चीज़ें जो है वो सिखाई जानी चाहिए। तो inclusive education के केस में special educator जो है वो उन बच्चों को ये चीज़ें भी सिखा सकता है। Many school issues disappears after few lesson in anger management और अनदर नीडेड स्किल। तो होता क्या है कि बहुत सारे स्कूल इश्यूज़ ऐसे हैं जो कि ईज़िली हट सकते हैं या हट जाते हैं अगर आप कुछ लेसन्स एंगर मैनेजमेंट पे देते हैं। एंगर मैनेजमेंट का मतलब कि गुस्से को कैसे मैनेज करना है, गुस्से को कैसे हैंडल करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है एंगर मैनेजमेंट के थ्रू भी हो सकती हैं। अगर आप थोड़े बहुत लेसन्स बच्चों को देंगे, उनको समझाएंगे, तो आपके बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं क्लासरूम की वो सॉल्व हो जाएंगी। Students can benefit greatly if you find small segments of time to teach and model a skill. तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा, उनको बहुत ही अच्छा भी फील होगा अगर आप थोड़ा बहुत टाइम निकालें और ऐसी चीज़ों के बारे में प्लान करें। You may, however, you may need to be creative since not all student need instruction in the same skill. लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा क्रिएटिव होना पड़ेगा, वो इसीलिए क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चे को उसी स्किल में नॉलेज चाहिए या फिर उसे सेम स्किल एक्वायर करनी हो। सकता है वो कुछ और चीज़ जानने में इंटरेस्टेड हो। तो यहाँ पर आपको थोड़ा क्रिएटिव होना पड़ेगा और एक ऐसा क्रिएटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा जिससे कि इंटरेस्ट वहाँ पे बना रहे। अब बात कर लेते हैं फिफ्थ पॉइंट की, ऑर्गेनाइज द लेसन। यानी कि अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि भाई आप क्लासरूम में अगर जा रहे हो तो आपको लेसन ऑर्गेनाइज करके जाना होगा, आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या पढ़ाना है। A lesson that engages all students moves forward smoothly and allows the teacher to talk to every child. अब इसका मतलब एक सिंपल सा है कि भाई एक ऐसा लेसन अगर आप प्लान करके जा रहे हो जो बहुत एंगेजिंग है, यानी कि वो इंटरेस्ट बना के चल रहा है। जैसे कि आप सभी लोग कोई ना कोई वेब सीरीज़ कभी ना कभी देखी होगी आपने या देखते होगे, या कोई सीरियल आप देखते होगे, तो वो जब भी एंड होता है तो हमेशा सस्पेंस पे एंड होता है। तब आने वाला जो नेक्स्ट एपिसोड है, नेक्स्ट डे का है, आप उसे देखने के लिए क्या होता है, बहुत ही क्यूरियस हो जाता है, आपको लगने लगता है कि नेक्स्ट उसमें क्या होगा। इट इज़ बिकॉज कि वो बहुत एंगेजिंग है। तो आपको क्लासरूम में भी सेम चीज़ ऐसे ही करनी है कि जब आप पढ़ा रहे हैं तो आपको एक ऐसा एनवायरनमेंट वहाँ क्रिएट कर देना है कि बच्चे के माइंड में ये चीज़ चले कि यार नेक्स्ट क्या होगा या क्या होने वाला है, काइंड ऑफ थिंग। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और यहाँ पे जो पॉइंट लिखा है which allows you to talk to every child, ये टॉक टू एवरी चाइल्ड का मतलब ये नहीं है कि आपको हर बच्चे से बात करनी है। कहने का मतलब है कि आप उसे इस तरीके से इन्फ्लुएंस कर रहे हो कि उस तक आपकी वो नॉलेज पहुँच रही है जो आप पढ़ा रहे हो या बता रहे हो, और साथ ही साथ उसका इंटरेस्ट आ रहा है आप में कि वो जानना चाहता है कि आप नेक्स्ट क्या स्टेप लोगे या क्या बताओगे। You need to design your lesson with classroom management in mind. और जब भी आप डिज़ाइन करेंगे लेसन या लेसन प्लान आप बनाएंगे तो आपको हमेशा classroom management को माइंड में लेके चलना है। पहली चीज़ जो आप कर सकते हैं, build as many as teaching strategies, use time management techniques. आप टाइम मैनेजमेंट स्किल्स या टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे setting a timer to help the class transition through a series of activities. आप ये देख सकते हैं कि हमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ करानी है, ठीक है। तो ये जनरली वैसे जो स्मॉल क्लासेस या जूनियर क्लासेस होती हैं, आप कह सकते हैं नर्सरी लेवल की या up to fifth, up to fourth fifth, वहाँ पर आप ऐसी टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं। सीनियर क्लासेस में तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता, बट फिर भी आप इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग बनाने के लिए कुछ ना कुछ एक्टिविटी वहाँ पे कर सकते हैं। And implement quick feedback technique. साथ ही साथ एक क्विक, जो क्विक फीडबैक टेक्निक है वो होनी चाहिए। क्विक फीडबैक का मतलब कि आप जब क्लासरूम में पढ़ा रहे हो तो वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी टेक्निक्स होनी चाहिए कि at the end of the lesson आप बच्चों से फीडबैक ले पाओ। अब ये फीडबैक ज़रूरी नहीं है कि आप उनको कोई फॉर्म दो और उसमें लो, even you can go through the expressions also. जब आप बच्चों के एक्सप्रेशंस रीड करोगे उससे भी आपको फीडबैक जो है वो मिल जाएगा कि क्या वो लेसन उनको अच्छा लग रहा है, the way you are teaching क्या उनको समझ में आ रहा है, ये सारी चीज़ें। Such as checklist to keep up with the students progress. तो ये अलग चीज़ है कि यहाँ पे एक चेकलिस्ट भी हो सकती है कि स्टूडेंट की प्रोग्रेस को आप मार्क कर रहे हो, तो अगेन वो एक टाइप की स्ट्रेटेजी है और आपको भी हेल्प करेगी वो। नेक्स्ट जो है वो आपका है plan one on one, small group strategies भी आप बना सकते हैं। Design appropriate movement and allow time for social interaction and reflection time. तो क्लासरूम में आप सोशल इंटरेक्शन टाइम भी दे सकते हो उनको कि जहाँ पर वो आपस में बात कर सकें, डिस्कशन कर सकें। For example, you could ask student to write in their journals at the end of any activity to give them time to think about what they just learn. तो आप उनको, अब ये जर्नल्स क्या है, उनकी एक टाइप से डायरी है, आप कह सकते हैं रिकॉर्ड, तो आप उनको अलाउ कर सकते हो कि that they can write their experience, कि उनको क्या लगा चैप्टर में, क्या समझ में आया। उसके अलावा ऑर्गेनाइजेशन का बहुत इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो ये भी है कि आफ्टर स्कूल आप हैंड आउट्स अरेंज करने में टाइम स्पेंड करें। हैंड आउट्स का मतलब जनरली आप कह सकते हैं शॉर्ट नोट्स, उसके अलावा प्रैक्टिस के लिए आप एडिशनल क्वेश्चंस जो बनाते हैं, कुछ इस टाइप का जो है भी वो भी आप बना सकते हैं आफ्टर स्कूल। तो जनरली बहुत सारे टीचर्स ये चीज़ें करते हैं। Writing on the board and taking care of other task, तो ये भी सारी चीज़ें हैं कि आप बोर्ड पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख सकते हैं, ठीक है, और उसके अलावा और जो टास्क हैं उनको भी आप देख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। In doing so you can prevent pause during the lesson and better manage your classroom. और ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें बोल रहा है कि ये जो भी आप कर रहे हैं you can prevent pauses, तो आप पॉजेज ना लें, तो ये तो तभी पॉसिबल है जब आप पहले से करें। अब कुछ टीचर इसमें क्या करते हैं, प्रॉप्स भी बनाते हैं। प्रॉप्स का मतलब होता है कि एडिशनल, फॉर एग्जांपल आपको स्टोरी बता रहे हैं तो आपने क्या किया, एक चार्ट में कुछ बना लिया और फिर उसको आपने बताया, दिखाया बच्चों को कि हाँ यहाँ पे इस सीन में ऐसा हो रहा है, या पर्टिकुलर स्टोरी में ये पर्टिकुलर चीज़ यूज़ हो रही है। तो इस टाइप से भी आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप अगर कोई स्टोरी बता रहे हैं जहाँ पे फ्लावर है, तो आपने फिर फूल का कटआउट बना लिया और वो दिखा दिया, प्रॉप्स बना लिए इस टाइप के, तो ये सारी चीज़ें भी बहुत ही इफेक्टिव होती हैं। Then use of effective discipline. अब सारी चीज़ों के बाद जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है classroommanagement का वो है इफेक्टिव डिसिप्लिन, कि आपकी क्लासरूम में डिसिप्लिन भी होना चाहिए, क्योंकि अगर आप सब कुछ कर रहे हैं लेकिन डिसिप्लिन नहीं है तो again the thing is that कि भाई वो उस क्लासरूम का कोई भी फ़ायदा नहीं है और वहाँ पे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कहीं ना कहीं हैम्पर थोड़ी बहुत होगी। तो यहाँ पर है classroom management can help you avoid most discipline problem. Classroom management के थ्रू एक फ़ायदा और भी होता है कि जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं आपके डिसिप्लिन से रिलेटेड वो क्या हो जाती हैं, सॉर्ट आउट हो जाती हैं। At the beginning of this school year, be sure to explain and post your discipline plan, establishing that no one will be put down, bullied or made fun of in the class, because it is a safe zone where everyone, including the teacher, is allowed to make mistakes and learn from them. तो ये साफ कहता है कि भाई स्टार्टिंग में बिगिनिंग ऑफ द ईयर जो है वहाँ पर आप अपना जो भी डिसिप्लिन का प्लान है वो डिस्कस कर सकते हो, बच्चों को बता सकते हो कि कोई किसी को let down नहीं करेगा, कोई किसी को बुली नहीं करेगा, परेशान नहीं करेगा, कोई किसी की मजाक नहीं उड़ाएगा, ठीक है। और आप ये उनसे बोल सकते हैं कि क्लासरूम जो है सेफ जोन है। सेफ जोन का मतलब यहाँ पे लिखा है कि आप उनको बता सकते हैं कि एवरीवन यानी बच्चे प्लस टीचर वहाँ पे गलतियाँ कर सकते हैं और उन गलतियों से ही सीख सकते हैं, because we all are human and making mistake is human, कि हम सबसे गलतियाँ होती हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ पढ़ा रहे हैं, हो सकता है कि आपने वो गलत बता दिया, but at that point of time आप बोल सकते हो बच्चे को कि हाँ यहाँ पर ये चीज़ गलत हुई थी, I am sorry, ये टॉपिक ये नहीं बल्कि ये है। इस टाइप से भी आप यूज़ कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे ऐसा बोला गया है कि आप उनको फील करवा सकते हैं। अब ये स्टेटमेंट आप दे सकते हो कि including me also we can commit mistake and we can learn. ज़रूरी नहीं कि आप गलती कर रहे हो, बट इसीलिए ऐसा करते हैं ताकि आप उनको एक ये सेंस ऑफ केयर फील करवा पाओ कि हाँ ऐसा हो सकता है। Usually this forms a cohesive learning environment where students trust you to take care of their needs and where they respect one another. तो इससे होता क्या है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको फील होता है कि जो चीज़ें हैं मतलब ये नॉर्मल है कि गलतियां हम करेंगे और गलतियों से सीखेंगे, and obviously they take care of each other as well as वो रिस्पेक्ट भी करते हैं एक दूसरे की। Even if you are a diligent in setting up your discipline plan and have developed signal to warn student that they are about to be disciplined, not every student will comply. तो होता क्या है कि बेशक आपने अपने वार्निंग सिग्नल्स बना लिए हों, जैसे कई बार क्लासरूम में क्या होता है कि कुछ बच्चे ध्यान नहीं दे रहे होते हैं, तो आप उनको क्या करते हैं, आंखें दिखाते हैं या आप उनको कुछ और सिग्नल्स देते हैं जिनसे उनको पता चल जाता है कि that you are bit angry on them और आप उनको वार्न कर रहे हो। तो फिर भी बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि ज़रूरी नहीं कि हर एक बच्चा जो है वो आपके सिग्नल्स को फॉलो करे या फिर वो आपकी बातें समझे या फिर डिसिप्लिन में रहे। तो again you will have to take some sort of actions और आप अकॉर्डिंगली उनको कंट्रोल करोगे। जनरली जो चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स होते हैं उनके साथ इनडिसिप्लिन का जो केस होता है वो बहुत रेयरली ही आपको मिलेगा, क्योंकि ज़्यादातर केस में यही होता है कि दे फील बिट लोनली, वो थोड़ा डिप्रेस्ड फील करते हैं जस्ट बिकॉज कि मोस्ट ऑफ द केसेस में दे आर सोशली निगलेक्टेड। तो ऐसे में आपको उनको uh, ये फील करवाना है that you really care about them, you have to show your love and sympathy towards them, और इसके ही बेसिस पे क्या होगा कि वो ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेंगे। और ऐसे ही जो और पॉइंट्स हैं उनके केस में भी सेम चीज़ थी कि अगर आप लेसन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो स्पेशल जो स्टूडेंट्स आपके हैं या चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स हैं उनकी नीड्स को भी ध्यान में रखते हुए आपको ये लेसन्स जो हैं प्लान करने पड़ेंगे। सो, ये था आज का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching the video.